ओके स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे 12th math exercise 2.3 matrices question to solve the equations by reduction method. ठीक है, तो reduction method ये इसको पहले जो इक्वेशन है इसको मैट्रिक फॉर्म में लिखते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या करना है देखो, तो सबसे पहले यहाँ पे हमको एक मैट्रिक लेना है और ये जो है कोएफिशिएंट यहाँ, इसको यहाँ पे लिखना है, इसको यहाँ पे, इसके आगे वन है, इस फाइव है, तो ये हो गया। इसके बाद यहाँ पे वेरिएबल एक्स एंड वाई है, तो उसके लिए बस x and y, and right side में बस कांस्टेंट है, तो five and minus three. Clear. तो अभी हमको क्या करना है reduction method में, reduction method में अभी ये, अ, matrix two into two order है, मतलब टू रो टू कॉलम है, तो वेरी इजी है, बस कहीं ना कहीं एक एलिमेंट को जीरो लेके आना है, कोई एक को, कोई एक को जीरो करना है, दूसरा कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो बात वेरी सिंपल है। तो हमको यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे वन है, तो बस ये जो एलिमेंट है इसको जीरो करेंगे। ये है फाइव माइनस फाइव कितना होता है, जीरो होता है, तो हम इसको जीरो करेंगे, बट यहाँ पे फाइव नहीं है, राइट, यहाँ पे फाइव नहीं है, फाइव लेके आना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे फाइव नहीं है तो फाइव लेके आना है। देखो अभी, ठीक है, तो क्या करना है, यहाँ पे फाइव लेके आना है, यहाँ पे फाइव नहीं है तो फाइव लेके आना है, तो क्या करो, पेंसिल से मार्क करो। ठीक है, पेंसिल से करो या फिर दिमाग में करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे into five, okay, into five करना है। ठीक है, एंड यहाँ पे इंटू फाइव, ओके, यहाँ पे भी इस पूरा लाइन पे लेना है। ठीक है, यहाँ पे भी आएगा इंटू फाइव। तो ये जो मैंने किया है ये सब पेंसिल से करना है, अदरवाइज दिमाग में करना है, दोनों में से एक। ठीक है, तो अभी फाइव माइनस फाइव आएगा। ठीक है, इसके वजह से हम ऐसे कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी देखो, तो अभी क्या करना है, ये हमारा रो टू है, तो रो टू को चेंज कर रहे हैं, row two minus five time row one, ये लिखना है। ठीक है, क्लियर। तो ऐसे लिखना है। तो रो टू, ये हमारा रो टू है, ये रो वन है। ठीक है, ये रो वन एंड ये है रो टू। तो हम इसको अभी इसको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, तो रो टू माइनस ये जो हमने किया पेंसिल से फाइव टाइम रो वन, तभी वो जीरो बनेगा। तो अभी क्या करना है देखो, अभी तो अब ये सब नहीं लिखना है। सबसे पहले रो टू को हम चेंज कर रहे हैं, row two minus five time row one, तो three minus three minus two into five, ये आ रहा है टेन, ये आएगा माइनस सेवन, ठीक है। थ्री, तो ये है three, okay, three minus five into row one, यानी कि two into five ten, three minus ten minus seven, तो यहाँ पे माइनस सेवन। एंड नेक्स्ट है five minus five into row one, यानी ये पूरा, ये आएगा फाइव, तो ये जीरो। तो इसके लिए मैंने ऐसे किया, मल्टीप्लाई बाय जीरो किया, ये हो गया। ये चेंज नहीं करना है, ये ऐसे का ऐसे रहेगा। यहाँ पे भी करना है, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे है माइनस थ्री, रो टू यानी माइनस थ्री, बीच में माइनस, एंड यहाँ पे फाइव टाइम कितना आ रहा है, ये five into five twenty five, तो ये बनेगा माइनस ट्वेंटी एट, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी एट, तो ये हो गया, राइट, ये पूरा हो गया। उसके बाद बस इसको हटा दो, बाकी जैसे है जो है उसको लिखना है। ये आएगा टू वन, यहाँ पे है फाइव, ओके। आई होप ये समझ में आया, राइट, आई होप ये आपको समझ में आया, ठीक है। तो अभी बस इसको वापस मल्टीप्लाई करते हैं और इसका आंसर निकालते हैं उस साइड, देखो, ठीक है। तो अब इसके बाद बाय इक्वालिटी ऑफ matrices इसको लिखना है two into x two x plus one into y y and that is equal to five. यहाँ पे माइनस सेवन है, माइनस सेवन पहला है, minus seven into x minus seven x plus zero into y zero y is equal to minus twenty eight. तो यहाँ पे हमको y का वैल्यू मिलेगा, क्योंकि, अ, x का मिलेगा, y का नहीं मिलेगा, क्योंकि y का कोएफिशिएंट जीरो है। तो so therefore minus seven x is equal to minus twenty eight, so x is equal to minus twenty eight divide by minus seven, ये आएगा फोर। x का वैल्यू फोर मिला, इक्वेशन वन में पुट करते हैं, ठीक है, ठीक है। तो इक्वेशन वन एंड टू है, तो put x is equal to four in equation one, ये आएगा टू, यहाँ पे है four plus y is equal to five, ये आएगा eight plus y is equal to five, so therefore y is equal to five minus eight, so therefore y is equal to minus three, right. तो therefore final answer क्या आ रहा है, x आ रहा है फोर वाई माइनस थ्री, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आया, ठीक है। तो बात वेरी इजी है, कोई भी एक एलिमेंट जो है उसको जीरो करना है, ठीक है। ये होता है reduction method, ठीक है। अभी हम सेकंड प्रॉब्लम पे जाते हैं। देखो ओके, तो अभी सेकंड प्रॉब्लम करते हैं। तो ये इक्वेशन दिया है तो उसको matrix फॉर्म पे पहले लिखते हैं। तो यहाँ पे कुछ नहीं दिया है तो वन ले लेते हैं, one three three five, one three इधर, थ्री फाइव इधर, और यहाँ पे एक्स एंड वाई दिया है तो एक्स एंड वाई लिखना है, और यहाँ पे टू एंड फोर है, राइट। तो अभी यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे वन है तो यही देखना है, ठीक है। तो बस थ्री माइनस थ्री जीरो होता है, राइट। तो इसको हम थ्री करेंगे, ठीक है, थ्री करते हैं ताकि हमारे लिए इजी हो जाएगा। तो इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, ये पूरा रोको, ठीक है। तो अभी पेंसिल से करो, उसके बाद अभी हमको क्या लिखना है, रो टू को चेंज करना है, इसको जीरो करना है। तो रो टू चेंज हो रहा है, row two minus three time row one, तो row two minus three time three time row one, right. तो बस अभी इसका आंसर लिखते हैं, देखो क्या आ रहा है करके, ठीक है। तो ये आएगा three minus three into one, ये पूरा थ्री इंटू वन थ्री आएगा, ये आएगा जीरो, तो जीरो। यहाँ पे है फाइव माइनस फाइव और यहाँ पे माइनस थ्री इंटू थ्री, ये पूरा लेना है, ये पूरा थ्री इंटू थ्री नाइन, ये आएगा माइनस फोर, ठीक है। तो इसको लिखना है इधर और इसको चेंज नहीं करना है, वैसे का वैसे ही लिखना है। यहाँ पे है फोर, ये भी चेंज करना है, पूरा रो टू, तो पूरा लाइन को चेंज करना है। यह आएगा four minus two into three six, यह आएगा माइनस टू, ठीक है। तो यह आएगा माइनस टू, क्लियर। ये हो गया एक बार। तो पेंसिल का हटा दो, पेंसिल से जो किया उसको हटा दो, अभी क्या बाकी है उसको लिखो। यह आएगा one three two, clear. By equality of matrices वापस लिखना है, one into x x plus three into y three y and that is equal to two, okay. पहला रो, सेकंड यहाँ पे जीरो है, जीरो एक्स, यहाँ पे माइनस फोर है, minus four into y minus four y is equal to minus two, ठीक है। बस यह हो गया। तो अभी बस इसको सॉल्व करना है, तो जीरो एक्स है तो हट जाएगा, राइट। तो यहाँ से वाई का वैल्यू मिलेगा हमको, therefore minus four y is equal to minus two, therefore y is equal to minus two upon minus four, that is equal to one by two. तो उसको इधर पुट करते हैं इक्वेशन वन में, put Y is equal to one by two in equation one, तो x plus three into one by two is equal to two, तो ये बनेगा x plus three by two is equal to two, तो थ्री बाई टू को साइड लेते हैं, x is equal to two minus three by two, तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ये आएगा फोर बाय सॉरी ये आएगा four minus three, okay four minus three by two that is equal to one by two, okay. तो ऐसे सॉल्व कर रहे हैं, तो एक्स का भी वही आ रहा है, सेम आ रहा है, so therefore x is equal to one by two, y is equal to one by two. I hope ये आपको समझ में आया। तो ये फोर है, ठीक है, राइट। ऐसे सॉल्व कर रहे हैं, वेरी इजी है। ये टू ऑर्डर का, ये टू इंटू टू है, ये matrix का बहुत इजी है, बस कोई भी एक एलिमेंट को जीरो करो और आंसर निकालो, ठीक है। तो अभी हम थर्ड प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो ओके। तो अभी हम थर्ड प्रॉब्लम करते हैं, तो इसको इक्वेशन को matrix फॉर्म पे लिखते हैं, ठीक है। तो थ्री यहाँ पे, फोर यहाँ पे, यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे वन, ठीक है। और यहाँ पे एक्स एंड वाई दो ही वेरिएबल है, तो एक्स एंड वाई लिखना है, राइट साइड में कांस्टेंट, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे वन है और यहाँ पे माइनस वन है, अगर इसको ऐड करेंगे वन प्लस माइनस वन, ये बनेगा वन माइनस वन जीरो हो जाएगा। मतलब मैं इसको ऐड करूँगा, row two plus row one करूँगा तो ये मुझे जीरो आएगा। तो बस वही करना है इसमें, ठीक है। देखो क्या करना है, बस रो टू को चेंज करते हैं, ये बनेगा row two plus row one लेना है, माइनस नहीं लेना है। माइनस लेंगे अगर row two minus row one होगा, फिर one minus of minus one हो जाएगा, तो वन फिर माइनस और माइनस वन वो बनेगा टू, और मुझे यहाँ पे जीरो नहीं आएगा, इसके लिए हमको प्लस करना है ताकि ये वन माइनस वन जीरो हो जाए, इसके लिए, ठीक है। तो ये बनेगा, अभी पूरा रो टू का निकल दे, फोर बस ऐड करना है, row two plus row one, four plus three seven, one यहाँ पे प्लस है तो मैंने बताया इसका जीरो आएगा, ठीक है, ये पूरे का जीरो, और यहाँ पे सिक्स प्लस वन सेवन, यहाँ पे आएगा सिक्स प्लस वन सेवन, ये भी हो गया। बस अभी रो वन को फिल करना है, ये आएगा थ्री माइनस वन, यहाँ पे एक्स वाई है और यहाँ पे वन, क्लियर। तो बस अभी बाय इक्वालिटी ऑफ matrices वापस लिखना है, three into x three x, यहाँ पे minus one into y minus y that is equal to one, उसके बाद यहाँ पे सेवन एक्स यहाँ पे zero y is equal to seven, तो हमको यहाँ पे एक्स मिलेगा, seven x is equal to seven, x is equal to seven by seven, one आ रहा है। तो उसको पुट करते हैं इक्वेशन वन पे और वाई निकालते हैं, ठीक है। तो ये हमारा इक्वेशन वन, तो put x is equal to one in equation one, क्या मिलेगा, थ्री एक्स का value one minus y is equal to one, तो वाई को उधर लो, three minus one is equal to y, so therefore y is equal to two आ रहा है, तो x is equal to one, y is equal to two, ये है आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो I hope ये आपको समझ में आया, राइट। तो अभी हम फोर्थ प्रॉब्लम पे जाते हैं, ओके ओके फोर्थ प्रॉब्लम करते हैं। तो गिवन इक्वेशन को matrix फॉर्म पे लिखते हैं, ठीक है। तो ये बनेगा फाइव, यहाँ पे सेवन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे एक्स एंड वाई, यहाँ पे फोर एंड फाइव, तो फाइव सेवन इधर, टू एंड थ्री इधर, फिर एक्स एंड वाई इधर, फोर एंड फाइव इधर, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट प्रॉब्लम पे यहाँ पे वन था, इसे कुछ वन टू थ्री फाइव, तो हम इसको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं थ्री इसके साथ, बट यहाँ पे ऐसा कुछ वन नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे छोटा वाला नंबर लेना है, ठीक है। ये आ, बड़ा नंबर है बट ये छोटा है, राइट। तो इसको लेंगे और इसको अल्टरनेट मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब यहाँ पे थ्री है तो इसको मैं टू से मल्टीप्लाई करूँगा और इसको थ्री से, तो क्या हो जाएगा टू इंटू थ्री इसको, और यहाँ पे इसको थ्री इंटू टू, ये बनेगा सिक्स, ये बनेगा six, six minus six zero आएगा, ठीक है। तो सिक्स माइनस सिक्स जीरो आएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे बाय टू से, टू टू टू। अभी इसको किया तो इसको भी करना पड़ेगा, इसको into three into three into three, okay, ठीक है। तो अभी तो फर्स्ट रो को into three into three into three किया, सेकंड रो को into two into two into two किया, ताकि थ्री इंटू टू सिक्स और ये भी six, six minus six zero आएगा। तो अभी रो टू को चेंज करते हैं, ठीक है। तो row two minus, sorry row two को चेंज करते हैं, ये आएगा रो टू चेंज हो रहा है, यहाँ पे है टू है, तो टू टाइम रो टू, क्योंकि यहाँ पे टू है, बीच में माइनस, यहाँ पे थ्री है, थ्री टाइम रो वन, ऐसे लिखना है, क्योंकि यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई किया, तो two time row two minus three time row one. तो अभी ये पूरा चेंज होगा, देखो, ओके।
तो अभी ये कितना आ रहा है? 14, ये आ रहा है 14, सेवन इंटू फोर्टीन माइनस ये आएगा 15, थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन, ये आएगा माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन, और यहाँ पे ये आएगा three into two six, minus बीच में है, ये आएगा टू इंटू थ्री सिक्स, ये आएगा जीरो, ये भी हो गया। अब इसके बाद यहाँ पे एक्स, यहाँ पे वाई, उसके बाद ये five into two ten and four into three twelve, ये आएगा माइनस टू, ओके, तो ये आ रहा है माइनस टू। अभी पेंसिल से जो भी किया उसको इरेज कर दो, ठीक है। तो पेंसिल से जो किया उसको इरेज करना है। अभी रो टू को चेंज किया, रो वन को कुछ नहीं करना है, बस जैसे का वैसे ही लिखना है। Clear? By equality of matrices क्या आ रहा है हमको उसको लिखो। ये आ रहा है five into x, five x plus two y that is equal to four, ये आ रहा है इक्वेशन वन। यहाँ पे minus, minus one x plus यहाँ पे zero y is equal to minus two, तो यहाँ से मुझे एक्स मिलेगा, राइट। तो minus x is equal to minus two, therefore x is equal to two, right. तो एक्स का वैल्यू टू मिला, उसको पुट करते हैं, ठीक है। So put x is equal to two in equation one, यह आएगा फाइव, एक्स का वैल्यू टू है, plus two y is equal to four, यह हमारा आएगा ten plus two y is equal to four, so two y, therefore 2y is equal to 4 minus 10, so 2y is equal to 2y is equal to minus 6, therefore y is equal to minus 6 by 2 that is equal to minus 3 आएगा, ओके। तो हमको x आ रहा है, सो x आ रहा है 2, y आ रहा है माइनस थ्री, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आया, वेरी इजी है, बस यहाँ पे पेंसिल से मार्किंग करो, अदरवाइज दिमाग में करोगे तो सिल्ली मिस्टेक होगा, फिर प्रॉपर आंसर नहीं आएगा, ठीक है। तो आई होप ये reduction method आपको समझ में आया, वेरी इजी है। Student please like my videos, subscribe my channel और मुझे सपोर्ट करो। Thank you very much. तो अभी हम थर्ड प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो।